Hello students, welcome to the online classes of RL Academy. Students, upon article writing सीख रहे थे और article writing में कुछ टॉपिक्स पर मैं आपको article सिखा चुका हूँ। आज आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर के आया हूँ जो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है और नया टॉपिक जिसका नेम है importance Of newspaper. तो आज अपन article सीखने वाले हैं importance Of newspaper की newspaper की महत्वता क्या है। तो सबसे पहले देखिए आप क्या लिखोगे, importance Of newspaper title लिख दीजिए कैपिटल लेटर में पेज के ऊपर ही ऊपर, और उसके बाद राइटर लिख दीजिए कि article लिखने वाला कौन है, जैसे बाई साजिद या आप लिख दीजिए। उसके बाद एक लाइन छोड़िए और newspaper की महत्वता के बारे में लिख रहे हैं तो थोड़ा पहला इंट्रोडक्शन दे दीजिए पहले पैराग्राफ में कि newspaper क्या है। तो देखिए न्यूज़ हैज़ फोर लेटर्स, ये जो न्यूज़ है, जो ये समाचार है, इसमें चार अक्षर होते हैं, एन ई डब्ल्यू एस, चार अक्षर है ना। उसके बाद देखिए these four letters, और ये जो चारों लेटर्स है स्टैंड फॉर, किसके लिए स्टैंड है, किसके लिए आए हैं, फॉर our directions, हमारी दिशाओं के लिए आए हैं। जैसे हमारी दिशा भी चार है, डायरेक्शन भी चार है, north east west and south. तो कहने का मतलब क्या है कि न्यूज़ है वो इसमें चार लेटर्स है और ये चारों लेटर्स है वो किसके लिए स्टैंड है, N for north, E for east, W for west and S for south. तो अपन क्या बोलेंगे, रिपोर्ट्स फ्रॉम फोर डायरेक्शन, कि वह रिपोर्ट जो हमें चार डायरेक्शन से मिलती है, चारों दिशाओं से मिलती है, आर गिवन द नेम, उसको क्या नाम दिया गया है, न्यूज़ नाम दिया गया है। मतलब उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, इन चारों दिशाओं से जो भी हमें सूचना मिलती है, न्यूज़ मिलती है, उसी को क्या नाम दिया गया है, न्यूज़ नाम दिया गया है। अब देखिए द पेपर ऑन विच, वह पेपर जिस पे रिपोर्ट्स आर प्रिंटेड, ये रिपोर्ट प्रिंट की जाती है, छापी जाती है, इज कॉल्ड newspaper, उसको क्या कहा जाता है, newspaper कहा जाता है। मतलब चारों दिशाओं से जो हमें न्यूज़ मिलती है वो तो क्या रिपोर्ट मिलती है वो तो न्यूज़ हो गई, और वह रिपोर्ट जिस कागज़ पे छपती है, प्रिंट होती है, उसी को क्या नाम दे दिया गया, newspaper दे दिया गया। तो इस तरह से यानी कि इसका इंट्रोडक्शन वो आप दूसरे पैराग्राफ में लिखिए इस newspaper के बारे में कि इन दिस वे, इस वे में newspapers are the windows, newspaper क्या है, विंडो है, खिड़की है, थ्रू विच, जिसके माध्यम से वी सी द थिंग्स, हम थिंग्स को देखते हैं, वस्तुओं को देखते हैं, of the country and the world, कि देश और दुनिया की वस्तुओं को देखते हैं। जिस तरह से कमरे के अंदर यानी कि कमरे की खिड़की होती है और खिड़की के माध्यम से हम देख पाते हैं कि कमरे के अंदर क्या-क्या हो रहा है, उसी तरह से ये newspaper है वो भी क्या एक विंडो है, एक खिड़की है, जिसके माध्यम से हम देश दुनिया में क्या कुछ हो रहा है वो सारी चीज़ें newspaper के अंदर देख पाते हैं। तो अब देखिए न्यूज़पेपर्स है वो try to give us, newspaper है वो कोशिश करते हैं टू गिव अस, हमें देने की द लेटेस्ट न्यूज़, यानी कि हमें लेटेस्ट न्यूज़ देने की कोशिश करते हैं। अबाउट किसके बारे में, द कंट्री के बारे में, एंड द वर्ल्ड, और दुनिया के बारे में। कहने का मतलब newspaper है वो कोशिश करते हैं कि हमें देश और दुनिया के बारे में लेटेस्ट न्यूज़ है वो दे।
उसके बाद है कि एक गुड Newspaper, एक अच्छा जो Newspaper होता है वो क्या होता है, is a watch dog of democracy. Watch dog मानी रखवाला। एक अच्छा जो Newspaper होता है वो रखवाली करने वाला होता है, यानी कि डेमोक्रेसी का, लोकतंत्र का। यानी लोकतंत्र का रखवाला कौन होता है, एक अच्छा Newspaper. लोकतंत्र बचा हुआ है वो किसके कारण बचा हुआ है आज, एक अच्छे यानी कि Newspaper के कारण। तो Newspaper है वो क्या है, आर आईज, वो आंखें होती है, ईयर्स कान होती है, and mind of the government, और गवर्नमेंट का और पॉलिटिशियंस का यानी कि माइंड होती है। तो कहने का मतलब क्या है, न्यूज़पेपर्स है और न्यूज़पेपर्स कर देना यहाँ पे, वो क्या है, आंखें हैं, कान है और माइंड है ऑफ गवर्नमेंट एंड पॉलिटिशियंस। कहने का मतलब क्या है कि Newspaper गवर्नमेंट और पॉलिटिशियंस की जो जो नीति है या गवर्नमेंट या कोई राजनेता जो भी बात कहती है वो सारी, या पॉलिटिशियंस के यानी कि दिमाग में क्या क्या बात चल रही है वो सारी बातें हम तक यानी कि पहुंचाने का काम किसका है, Newspaper का है। तो इस तरह से अपन कह सकते हैं कि Newspaper आंख, कान और माइंड है गवर्नमेंट और पॉलिटिशियंस का। और दे हेल्प, और ये मदद करते हैं Newspaper किसमें, ट्रेड एंड बिजनेस। मतलब क्या है, ये किसके अंदर यानी कि हमारा व्यापार और वाणिज्य के अंदर क्या करता है, ये हमारी मदद करता है। उसके बाद अगर बात करें they increase our general knowledge, और ये जो है Newspaper वो इंक्रीज करते हैं हमारे जनरल नॉलेज को, सामान्य ज्ञान को बढ़ाते हैं। तो the newspaper of the number of newspaper है वो, sorry the number of newspaper reader is increasing very fast, कि Newspaper के यानी कि जो रीडर है, पढ़ने वाले जो पाठक है, उसकी संख्या बहुत जल्दी से यानी कि बढ़ रही है। सो इसलिए द newspaper should, newspaper को क्या चाहिए, सर्व द सोसाइटी, वो समाज की सेवा करे, इम्पार्टली बिना भेदभाव के, ऑनेस्टली ईमानदारी के साथ, एंड सिंसियरली और बड़ी सच्चाई के साथ। तो कहने का मतलब क्या है, the number of newspaper readers है, यानी Newspaper के जो रीडर है, पाठक है, उसकी जो संख्या है वो इज इंक्रीजिंग, बढ़ रही है वेरी फास्ट, बहुत ही तेज़ी से। इसलिए Newspaper को भी क्या चाहिए कि वो समाज की सेवा करे, इम्पार्टली मतलब क्या है, बिना भेदभाव के, ऑनेस्टली ईमानदारी के साथ, और सिंसियरली मानी सच्चाई के साथ। तो इस तरह से बच्चों अपना द importance of newspaper है, इसका article कंप्लीट हुआ। अगर ये Speech हो जाए तो बिल्कुल आपको डरने की बात नहीं है। ऊपर गुड मॉर्निंग एवरीवन और ऑनरेबल वाली वो दो तीन लाइनें हैं वो लिख देना, और लास्ट में ये लिख देना, और लास्ट ही लास्ट में क्या आ जाएगा, थैंक यू आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको video अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों में share कर दीजिए। अगर channel को आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe कर दीजिए। Thank you.